नमस्कार, public Asia न्यूज़ में आपका स्वागत है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस के निम्नलिखित बिंदु। एमएसएमई के लिए तीन लाख करोड़ बिना गारंटी के लोन देंगे। कोलेटरल फ्री लोन से 45 लाख एमएसएमई को फायदा होगा। एमएसएमई को चार साल के लिए लोन दिया जाएगा। 25 करोड़ तक लोन से 100 करोड़ टर्नओवर वालों को फायदा होगा। चार साल के लोन में मोरेटोरियम 12 महीने, तीन लाख करोड़ में से 20 करोड़ एनबीएफसी के लिए। एमएसएमई के लिए पचास हजार करोड़ का फंड ऑफ फंड्स बनेगा। एमएसएमई की परिभाषा बदलेगी। एमएसएमई को ई मार्केट से जोड़ा जाएगा। डिस्कॉम में नब्बे हजार करोड़ की नकदी डालेंगे। 10 करोड़ से 50 करोड़ वाली कंपनी स्मॉल रहेगी। 200 करोड़ से कम वाले में ग्लोबल टेंडर नहीं होगा। एमएसएमई को लाभ दिया जाएगा। ईपीएफ में 2500 करोड़ रुपए का निवेश होगा। ईपीएफ को लेकर पहले दी गई राहत जून, जुलाई और अगस्त में भी सरकार द्वारा दी जाएगी। ईपीएफ में सरकारी मदद से बहत्तर लाख कर्मचारियों को फायदा होगा। ईपीएफ में निजी कंपनियों के अंशदान को 12 फीसदी से घटाकर 10 फीसदी किया जाएगा। ईपीएफ में कटौती एम्प्लॉयर्स को 6800 करोड़ का फायदा। एनबीएफसी, हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां और एमएफआईज के लिए तीस हजार रुपए की नकदी सुविधा। डिस्कॉम को कैश फ्लो की भारी दिक्कत। 31 मार्च 2021 तक टीडीएस टीसीएस में 25 परसेंट की भारी कटौती। एमएसएमई के लिए ई मार्केट लिंकेज पर जोर दिया जाएगा। सरकार एमएसएमई के बाकी पेमेंट 45 दिनों के अंदर कर देगी।
ऐसी तमाम देश और दुनिया की बड़ी खबरों के लिए बने रहिए public Asia के साथ।